नमस्कार, NAS क्लास 10 के पेपर सेकंड के सॉल्यूशन में आज हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 1 से 70 तक सारे प्रश्नों के हल एक ही वीडियो में, तो पूरा वीडियो जरूर देखिए।
पहला प्रश्न है, चित्र में दिखाए गए पक्षी का नाम चुने। चित्र में दिखाए गए पक्षी का नाम सारस, मोर, शुतुरमुर्ग या हंस। तो ऑप्शन नंबर सी सही है, शुतुरमुर्ग है यह पक्षी। दूसरा प्रश्न है, किस व्यक्ति का काम गाड़ी चलाने वाले के समान होता है? गाड़ी चलाने वाले के समान किसका काम होता है? धोबी, विमान चालक, वैज्ञानिक या वकील। तो विमान चालक जो होता है वह गाड़ी चलाने वाले के समान कार्य होता है। ऑप्शन नंबर बी सही है। वाक्य को पूरा करने के लिए सही वर्तनी वाला शब्द चुने। इस वाक्य को पूरा करने के लिए सही वर्तनी वाला शब्द क्या है? देखिए, हमें शब्दों के अर्थ, हमें शब्दों के अर्थ शब्दकोश में खोजते हैं। हम शब्दों के अर्थ कहाँ खोजते हैं? शब्दकोश में। ऑप्शन नंबर बी वाला शब्दकोश यहाँ पर शुद्ध है। चौथा प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों के जोड़ों में से कौन सा जोड़ा विलोम शब्दों का है? विलोम शब्दों में अब हम देखते हैं, पहला है अल्प, कमी, दोनों समानार्थी हैं। मुनाफा, लाभ समानार्थी हैं। उभारना, चढ़ाना समानार्थी है। तो विविधता, समानता, विविधता का विलोम क्या होगा? समानता। ऑप्शन नंबर डी सही है। वाक्य में दिए गए रेखांकित शब्दों में से किसका अर्थ असली से मिलता है? असली से किस शब्द का अर्थ मिलता है? तो यहाँ देखते हैं हम, यद्यपि मूर्ति नकली थी परंतु वह अमूल्य, विशुद्ध, खरी, प्राचीन नजर आती थी। तो देखिए, नकली तो नहीं मिलेगा किससे? असली से। और प्राचीन भी नहीं मिलेगा असली से, तो कौन है यहाँ पर? अमूल्य भी नहीं मिलेगा असली से। तो विशुद्ध यानी खरी, बिल्कुल असली, ऑप्शन नंबर सी सही है। विशुद्ध खरी को हम क्या बोलेंगे? असली। छठवें नंबर का प्रश्न है, नीना ने एक शाम को जो भी काम किए वे नीचे दिए गए हैं। इनमें से वह विकल्प चुने जो नीना द्वारा किए गए कामों का सही क्रम दिखा रहा है। अब नीना के कामों का सही क्रम कैसे दिखेगा? उसने अपने कपड़े बदले, उसने कमरे की बत्ती बुझाई, नीना बहुत थकी हुई थी, वह बिस्तर पर आकर लेटी और सो गई। जब भी हम थके हारे घर पहुंचते हैं तो सबसे पहला क्रम क्या होगा? नीना बहुत थकी हुई थी, नंबर तीन सबसे पहले आएगा। फिर उसने कपड़े बदले, नंबर एक आएगा। फिर उसने कमरे की बत्ती बुझाई, नंबर दो आएगा। और वह बिस्तर पर आकर लेटी और सो गई, नंबर चार आएगा। तीन एक दो चार यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है।
चलिए सातवां प्रश्न लेते हैं। अभियोग पत्र का अर्थ है। अभियोग पत्र का अर्थ क्या है? किसी आरोप का प्रमाणीकरण, किसी आरोप का परिणाम, किसी आरोप की निंदा, किसी आरोप पर विचार। तो अभियोग पत्र क्या होता है? किसी आरोप पर विचार, ऑप्शन नंबर डी सही है। खरगोश ने कहा यह पचरंगा है। पचरंगा है मतलब पांच रंगों वाला है। ऑप्शन नंबर बी सही है। वाक्य में रेखांकित मुहावरे की जगह कौन सा वाक्यांश सबसे उचित रहेगा? रेखांकित मुहावरा हमें दिया गया है, कौन सा वाक्यांश सबसे उचित रहेगा देखते हैं। फिल्म के मुफ्त टिकट मिलना ही काफी अच्छा था, पर उसके बाद मुफ्त का खाना तो जैसे सोने पर सुहागा था। सोने पर सुहागा मतलब एक और लाभ, एक लाभ तो हमें मिल ही गया था, मुफ्त टिकट मिला था फिल्म का, और उसके बाद उसमें जब हमें मुफ्त खाना मिलने लगा तो सोने पर सुहागा यानी एक और लाभ, ऑप्शन नंबर बी सही है। दसवां देखिए, दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनें। वाक्य को पूरा करने के लिए हम सही विकल्प चुनेंगे। तो क्या है सही विकल्प? देखिए, मेरी कक्षा में पढ़ने वाले जुड़वा भाई कितने अलग हैं। छोटा भाई बहुत ही खालिस्तान है जबकि बड़ा भाई चंचल है। जब दोनों एक जबकि लगा है यानी दोनों एक दूसरे के विरोधी हैं या अलग-अलग हैं, तो जब बड़ा भाई चंचल है तो छोटा भाई क्या होगा? होशियार, स्नेहशील, चालाक या गंभीर। तो यहाँ पर गंभीर प्रवृत्ति का होगा छोटा भाई, ऑप्शन नंबर डी सही है यहाँ पर। ग्यारहवां प्रश्न है, दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनें। नौकर मेरे दादाजी के लिए काम नहीं करना चाहते। क्यों काम नहीं करना चाहते नौकर? क्योंकि जब भी वे घर छोड़कर जाते हैं तो मेरे दादाजी उनकी थैलियों की जांच यह पता लगाने के लिए करते हैं कि उन्होंने कुछ चुराया तो नहीं। यानी जब शाम को जब वो अपने घर जाने लगते हैं नौकर, तो उनकी जांच होती है। इससे यह कहा जा सकता है कि मेरे दादाजी खालिस्तान हैं, क्या हैं? सत्यवादी, शर्मनाक, शक्तिशाली, संदेही हैं। ऑप्शन नंबर डी, दादाजी बहुत संदेह करते हैं, संदेही हैं। फिर चलिए बारहवें नंबर का प्रश्न है, दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनें। सही विकल्प चुनना है। अदा को पहले लगा कि यह चाबी हॉल ब्लैंक किसी दरवाजे की है, तो क्या हो जाएगा? क्या लगा अदा को पहले कि यह चाबी हॉल के किस हॉल के किसी दरवाजे की है। ऑप्शन नंबर ए सही है यहाँ पर। दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनें। जब सूरज की किरणें ओस की बूंदें पर गिरी तो वे, जब सूरज की किरणें ओस की बूंदें पर गिरी तो क्या होता है? वे दमकने लगी। ऑप्शन नंबर बी सही है, वे दमकने लगी। अवांछित के समान अर्थ वाला शब्द चुने। अवांछित के समान अर्थ वाला शब्द क्या है? अद्भुत, अदृश्य, अनदेखा या अनचाहा। जो हम वांछित नहीं है हमारे लिए तो वो क्या कहलाएगा? अनचाहा। ऑप्शन नंबर डी सही है। पंद्रहवां प्रश्न है, नीचे लिखे वाक्य के किस भाग में गलती है? हमें गलती बताना है कि वाक्य के किस भाग में गलती है। जब मैं स्कूल जाने वाला हूँ तब अपने मित्र को मिठाई दे दूंगा। तो देखिए यहाँ होना था कि जब मैं स्कूल जाऊंगा तब अपने मित्र को मिठाई दे दूंगा। तो जब मैं स्कूल जाने वाला हूँ लिखा है, अर्थात यहाँ पर त्रुटि है। ऑप्शन नंबर बी में त्रुटि है कि मैं स्कूल जाने वाला हूँ, जब तो रहेगा, तो जब सही है, तब अपने मित्र को सही है, मिठाई दे दूंगा भी सही है। मैं स्कूल जाने वाला हूँ के स्थान पर मैं स्कूल जाऊंगा होना था, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर त्रुटिपूर्ण है। चलिए सोलहवां प्रश्न है, एक ऐसा विकल्प चुने जिसे नीचे दिए गए गोले में रखने से सभी शब्दों के पहले रखने से नए सार्थक शब्द बनाए जा सकते हैं। हम ऐसा कौन सा शब्द है जो बल, गति, योग और जाति इन चारों के पहले रखकर एक सार्थक शब्द बना सकते हैं? तो देखिए यदि हम प्र का इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर, तो देखिए क्या बनेगा? प्रबल, प्रगति, प्रयोग और प्रजाति, चारों शब्द बन रहे हैं सार्थक शब्द, प्रबल, प्रगति, प्रयोग और प्रजाति। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही है। चलिए सत्रहवां प्रश्न लेते हैं, दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनें। दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुन रहे हैं अब हम। तो क्या है वाक्य? उसने सोने की चाबी को ताले में, उसने सोने की चाबी को ताले में खाली स्थान और उसकी खुशी की कोई सीमा नहीं रही जब वह ताला खुल गया। तो क्या होगा? उसने सोने की चाबी को ताले में लगाया, सोने की चाबी को ताले में लगाया और उसकी खुशी की कोई सीमा नहीं रही जब वह ताला खुल गया। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है।
फिर चलिए अठारहवां प्रश्न देखते हैं। उसका मूल तर्क है कि सभी प्राणी चाहे कीड़े हों या मनुष्य जीने का अधिकार रखते हैं। रेखांकित शब्द के समान अर्थ वाला शब्द चुने। मूल, मूल है यहाँ पर रेखांकित शब्द, तो मूल को हम क्या बोलते हैं? बुनियादी। यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बुनियादी हो जाएगा। प्रश्न उन्नीस है, नीचे दिए गए वाक्यों में से किस वाक्य में रेखांकित शब्द का सही प्रकार प्रयोग हुआ है? तो जो वाक्य हम देंगे तो रेखांकित शब्द का सही प्रयोग हुआ है कि कोई गलती से आया है क्या कोई शब्द, ये हमें देखना है, तो सही वाला कौन सा है देखना है। तो यहाँ वह एक हाथ में दो से अधिक कटोरी नहीं पकड़ पाया, यह गलत है। क्यों गलत है? कटोरियां होना चाहिए था। कृपया इन छह बाल्टियों में पानी भर दीजिए। छह है तो बाल्टियां बिल्कुल सही हैं, बहुवचन में है। तुम्हारी कितनी उंगली है, ये गलत है। तुम्हारी कितनी उंगलियां हैं, ये सही होना था। क्या तुम सब अपने डिब्बों अभी खोल, डिब्बे, डिब्बे अभी खोल सकते हैं? डिब्बा के स्थान पर डिब्बे होना था। तो ए, सी और डी गलत है, तो क्या सही है? कृपया इन छह बाल्टियों में पानी भर दीजिए, ऑप्शन नंबर बी सही है। नीचे दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़ना है। क्या है वाक्य? मेरे माता-पिता की यही कामना है कि मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनूं। मेरी एक ही अभिलाषा है कि भगवान मुझे एक बड़ी सी गाड़ी दिला दे। मेरे दादाजी की यही लालसा है कि वे जल्दी से जल्दी मेरी शादी देख लें। अब वह शब्द चुनिए जो तीनों रेखांकित शब्दों के स्थान पर उपयोग हो सकता है। कौन सा ऐसा शब्द है? कामना, अभिलाषा, लालसा, इन तीनों के स्थान पर प्रयोग होने वाला शब्द कौन सा हो सकता है? इच्छा, आशीर्वाद, कृपा या अच्छा। तो देखिए इच्छा होगा कि कामना मतलब इच्छा, अभिलाषा मतलब इच्छा, लालसा मतलब इच्छा। ऑप्शन नंबर ए का हम प्रयोग यहाँ तीनों में कर सकते हैं। इक्कीसवां है, जन्मांध का समास विग्रह होता है। जन्म से अंधा, इनमें से कौन से शब्द का समास विग्रह समान होगा? तो देखिए यहाँ पर ऋण मुक्त जो शब्द आया है, ऋण से मुक्त, ऋण मुक्त यानी ऋण से मुक्त। यहाँ पर देखिए अपादान तत्पुरुष का इस्तेमाल हुआ है, अलग हो रहा है, ऋण से अलग हो रहा है, वैसे ही जन्म से अंधा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जो है ऋण से मुक्त होगा, यानी सही उत्तर है। फिर बाईसवां देखिए, दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनना है। उन यात्रियों को गांव के दूसरी तरफ पहुंचने के लिए एक घने जंगल खालिस्तान गुजरना पड़ा, एक घने जंगल से गुजरना पड़ा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही है। दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनना है। जैसे ही शिकारियों ने गोली चलाई, शेर क्या हुआ, तुरंत भागकर छिप गया। ऑप्शन नंबर ए सही है, तुरंत। फिर देखिए चौबीसवां, खाली स्थान के लिए उचित शब्द चुने। उचित शब्द हमको यहाँ से चुनना है। हाँ मैं इस शहर में पिछले आठ सालों, हाँ मैं इस शहर में पिछले आठ सालों से आएगा ना, इस शहर में पिछले आठ सालों से रह रहा हूँ। मैं जून उन्नीस सौ संतानवे में यहाँ आया था। पहले आएगा से और फिर आएगा में, तो कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन नंबर सी सही है। पच्चीसवां देखिए, दिए गए वाक्य को अप्रत्यक्ष कथन के रूप में कैसे लिखा जाएगा? इनडायरेक्ट के रूप में हम कैसे लिखेंगे? रेजिन होक ने कहा, स्पष्ट संदेश यह है कि पूरे विश्व में ग्लेशियरों का भार काफी घटेगा। तो यह था डायरेक्ट। तो अप्रत्यक्ष रूप में अब हम इसे कैसे बदलेंगे? तो यहां पर हो जाएगा, रेजिन होक ने स्पष्ट संदेश दिया कि पूरे विश्व में ग्लेशियरों का भार काफी घटने वाला है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही अप्रत्यक्ष है या इनडायरेक्ट नरेशन है। अब देखिए छब्बीसवां देखिए, दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुने। लगता है अनाज के दाने कुछ दिनों में खराब होने वाले हैं। ऑप्शन नंबर ए सही है कि लगता है अनाज के दाने कुछ दिनों में खराब होने वाले हैं। फिर सत्ताईसवां देखिए, भारत सरकार ने भी खजाने को खूब खोजा पर कुछ हाथ ना लगा। खजाने को खूब खोजा पर हाथ ना लगा। भारत सरकार द्वारा भी खजाने को खोजने की कोशिश असफल रही। जब हाथ कुछ नहीं लगा तो हम क्या बोलेंगे? भारत सरकार द्वारा भी खजाने को खोजने की कोशिश असफल रही। अट्ठाईसवां प्रश्न है, तुम्हें और मेहनत करनी होगी।
नहीं तो तुम्हें निकाल दिया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आएगा यहाँ पर, नहीं तो। फिर उनतीसवां है, दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनने, सही विकल्प हमें चुनना है। अरे इतना सुंदर चित्र, अरे इतना सुंदर चित्र किसने बनाया, सौरभ ने पूछा। किसने, ऑप्शन नंबर सी सही है। तीसवा है, वह विकल्प चुने जो दिए गए वाक्यों को सही तरीके से जोड़ता है। दिए गए वाक्यों को सही तरीके से जोड़ने वाला विकल्प हमें खोजना है। तो देखिए, श्रोताओं को अपने भाषण से प्रभावित करने के लिए यह जरूरी है कि वह व्यक्ति विद्वान हो। तो देखिए, यदि वह विद्वान नहीं होगा तो श्रोताओं को अपने भाषण से प्रभावित नहीं कर पाएगा। पहला ही उत्तर यहाँ पर सही है। देखिए, श्रोताओं को अपने भाषण से प्रभावित करने के लिए यह जरूरी है कि वह व्यक्ति विद्वान, विद्वान हो। तो देखिए, यदि वह विद्वान नहीं होगा तो श्रोताओं को अपने भाषण से प्रभावित नहीं कर पाएगा। दोनों एक ही अर्थ रख रहे हैं ना। चलिए, तीसवा है, दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए सही शब्द चुने। सही शब्द, उस लड़के ने बस में, उस लड़के ने बस में खालिस्तान पैसे खो दिए, अपने पैसे खो दिए। ऑप्शन नंबर सी सही है। वह वाक्य चुने जिसमें विराम चिन्ह की गलती ना हो। विराम चिन्ह की गलती किस वाक्य में नहीं है, अभी देख लेते हैं। वक्ता ने कहा, बस को पहाड़ पर चढ़ने में पाँच घंटे लगे। प्रत्यक्ष कथन है यह। वक्ता ने कहा, बस को पहाड़ पर चढ़ने में पाँच घंटे लगे। ऊपर वाले देखते हैं, वक्ता ने कहा बस को पहाड़ पर चढ़ने में पाँच घंटे लगे। अब यहाँ पर जो विराम चिन्ह लगा है, सबसे पहले तो आ, कथन जो बोला बोल रहे हैं उनके बाद अल्पविराम और फिर उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा लगा हुआ है, तो यह सही है। अब यहाँ पर देखिए, ऑप्शन नंबर ए, बी और सी में अंदर भी अल्पविराम लगे हुए हैं, इसलिए यह कथन गलत है। सही कथन कौन सा है, ये देखिए डी वाला कथन सही है। वक्ता ने कहा बस को पहाड़ पर चढ़ने में पाँच घंटे लगे। ऑप्शन नंबर डी सही है। तैंतीसवां, रमेश ने चलती गाड़ी में एक आदमी पर हाथ साफ कर दिया। चलती गाड़ी में एक आदमी पर हाथ साफ कर दिया। हाथ साफ, रेखांकित मुहावरे का अर्थ यहाँ होगा। हाथ साफ करने का क्या अर्थ है? सारा सामान चुरा लिया, सारा सामान चुरा लिया।
चारों ऑप्शन पढ़ते हैं। हाथ धुलवा दिए, थप्पड़ मार दिया, हाथ का जादू दिखाया, सारा सामान चुरा लिया। तो यहाँ क्या आएगा? सारा सामान चुरा लिया। ऑप्शन नंबर डी सही है। चौंतीसवां देखिए, वह विकल्प चुने जो दिए गए वाक्यों को सही तरीके से जोड़ता है। दोनों दुकान में गए, वहां उन्होंने एक कुर्ता देखा, उन्होंने कुर्ते का दाम पूछा और पैसे देकर वह कुर्ता खरीद लिया। तो देखिए चौंतीस में हम ऑप्शन नंबर डी पर जाते हैं। उन दोनों ने दुकान में जाकर एक कुर्ता देखा, उसका दाम पूछा और पैसे देकर वह कुर्ता खरीद लिया। तो यह ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। चलिए गद्यांश पढ़ते हैं। गद्यांश को ध्यान से पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दें। एक लड़की रेलवे स्टेशन पर रेलगाड़ी का इंतजार कर रही थी। समय बीतने के लिए, बिताने के लिए उसने एक किताब खरीदी। किताब के साथ उसने बिस्कुट का एक पैकेट भी खरीदा। फिर उसने रेलवे स्टेशन के मुख्य भवन में एक जगह ढूंढी जहां बैठकर वह शांति से किताब पढ़ सके। तो रेल का इंतजार करते करते उसने एक किताब खरीदी, बिस्किट का पैकेट खरीदा और एक शांति से किताब पढ़ सके इसलिए जगह ढूंढी। पास ही एक आदमी बैठकर अखबार पढ़ रहा था। उसने दोनों के बीच में एक कुर्सी थी। उन दोनों के बीच में क्या था? एक कुर्सी थी जिस पर बिस्कुट का पैकेट रखा हुआ था। जब लड़की ने पहला बिस्कुट लिया तो उस आदमी ने भी एक बिस्कुट लिया। इस बात पर लड़की को बहुत आश्चर्य हुआ, पर उसने कुछ नहीं कहा और अपनी किताब पढ़ती रही। मन ही मन उसने सोचा, विश्वास नहीं होता, अगर मुझ में थोड़ी हिम्मत होती तो मैं इस आदमी को जरूर टोकती। जब भी लड़की एक बिस्कुट लेती, वह आदमी भी एक बिस्कुट लेता। यह सिलसिला चलता रहा और अंततः पैकेट में केवल एक ही बिस्कुट बचा। लड़की ने इंतजार किया। वह सोच रही थी कि अब यह आदमी क्या करेगा। उस आदमी ने आखिरी बिस्कुट उठाया, उसके दो आधे आधे हिस्से किए और एक हिस्सा लड़की को दे दिया। हैरान होकर उस लड़की ने किताब अपने झोले में पटकी और गुस्से में वहां से उठकर चली गई। मुख्य भवन के दूसरे छोर पर उसे बैठने के लिए एक और जगह मिली। वहां बैठकर उसने अपने आप को शांत किया। गुस्सा ठंडा होने के बाद उसने किताब निकालने के लिए अपने झोले में हाथ डाला। तब उसे ध्यान आया कि उसने तो बिस्कुट का पैकेट खरीदा था पर वह तो अब भी उसके झोले में ही पड़ा हुआ है। यानी वह बिस्किट का पैकेट वास्तव में उस आदमी का ही था। ऐसा हमने एक ऐड भी देखा है। कहानी की शुरुआत में लड़की क्या कर रही थी? क्या कर रही थी लड़की कहानी की शुरुआत में? वह रेलवे स्टे-, स्टेशन पर इंतजार कर रही थी। ऑप्शन नंबर ए सही है। फिर छत्तीसवां प्रश्न है, कहानी के बीच में लड़की मन ही मन सोचती है, विश्वास नहीं होता। विश्वास नहीं होता। लड़की को किस बात पर विश्वास नहीं हो रहा था? कि एक अजनबी उससे पूछे बिना बिस्कुट ले रहा था, इस बात पर उसे विश्वास नहीं हो रहा था। ऑप्शन नंबर बी सही है। सैंतीसवां देखिए, कल्पना कीजिए कि कहानी जहां खत्म होती है उसके कुछ क्षणों के बाद उस लड़की और उस अजनबी की फिर मुलाकात होती है। वह लड़की उस आदमी से क्या कह सकती है, क्योंकि गलती तो लड़की की ही थी। तो मैं माफ़ी चाहती हूँ कि मैंने आपके साथ बुरा व्यवहार किया, मैंने आपके बिस्किट को खाया, तो बुरा व्यवहार किया। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही है। बाकी ऑप्शन भी हम पढ़ते हैं। धन्यवाद, मैं थोड़े और बिस्कुट खाना पसंद कर चाहती हूँ, तो ये गलत है। क्षमा कीजिए, मैंने आपको मेरे बिस्किट नहीं दिए, यह भी गलत है। धन्यवाद, आप कहाँ जा रहे हैं, यह भी गलत है। तो मैं माफ़ी चाहती हूँ कि मैंने आपके साथ बुरा व्यवहार किया, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। लड़की को अपनी गलती का एहसास कब हुआ? कब हुआ? जब उसे बिस्कुट का पैकेट अपने झोले में मिला। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। चलिए गद्यांश, फिर से एक गद्यांश आ गया है। तो गद्यांश है, यदि हम ज़्यादा देर तक और ज़्यादा जोर लगाकर मंजन करें तो क्या हमारे दांत ज़्यादा साफ हो जाएंगे? ब्रिटिश शोधार्थी कहते हैं कि ऐसा ज़रूरी नहीं है। उन्होंने विभिन्न प्रयोग करने के बाद मंजन करने का सही तरीका ढूंढ निकाला है। दो मिनट के लिए अधिक जोर ना लगाते हुए मंजन किया जाए तो सर्वोत्तम परिणाम मिलते हैं। अधिक जोर लगाने से दांतों की ऊपरी परत और मसूड़ों को नुकसान हो सकता है, जबकि दांतों में फंसे मैल और अन्न के कणों पर इसका कोई असर नहीं होता। मंजन करने की विशेषज्ञ बेंते हैंसन का कहना है कि दांतों के ब्रश को कलम की तरह पकड़ना चाहिए। वे कहते हैं, एक कोने से शुरू करें और फिर दांतों की पूरी पंक्ति का मंजन करें। अपनी जीभ को भी ना भूलें। जीभ पर बहुत सारे जीवाणु हो सकते हैं जो सांस में बदबू पैदा करते हैं।
तो जीभ को भी ना भूलें, जीभ को भी साफ करना है। तो देखिए उनचालीसवें नंबर का प्रश्न है यहाँ पर, यह लेख किस विषय पर है? किस विषय पर है? दंत मंजन करने का सबसे अच्छा तरीका, ऑप्शन नंबर ए। फिर देखिए ब्रिटिश शोधार्थी क्या राय देते हैं, क्या राय दे रहे हैं ब्रिटिश शोधार्थी? मंजन करते समय दांतों को ज़्यादा जोर से नहीं घिसना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। इकतालीस नंबर है, बेंते हैंसन के अनुसार हमें अपनी जीभ क्यों साफ रखनी चाहिए? क्यों साफ रखना चाहिए? क्योंकि सांस की बदबू हटाने के लिए, ऑप्शन नंबर बी, सांस की बदबू हटाने के लिए हमें अपनी जीभ भी साफ साफ रखना चाहिए। तो देखिए आगे है बयालीस नंबर का, गद्यांश में कलम का उल्लेख क्यों किया गया है? क्यों किया गया है? यह समझाने के लिए कि ब्रश कैसे पकड़ना चाहिए, कलम की तरह पकड़ना चाहिए, लिखा है ना, ऑप्शन नंबर ए सही है। पुनः एक गद्यांश आ गया, जब तक कि जतिन मेरे परम मित्र सुधांशु के पड़ोस में आकर नहीं रहने लगा था तब तक गर्मी के दिनों में बड़े शानदार थे। गर्मी के दिन तब तक बड़े शानदार थे जब तक जतिन नहीं आया था। मुझे जतिन पसंद नहीं था। उसके यहाँ दावत थी, उसमें उसने सुधांशु को निमंत्रण दिया था पर मुझे नहीं। दावत में सुधांशु को बुलाया था पर मुझे नहीं। जब तक जतिन हमारे पड़ोस में नहीं आया था तब तक मेरे जीवन में कोई शत्रु नहीं था। पिताजी ने मुझसे कहा कि जब वे मेरी उम्र के थे तब उनके भी कुछ दुश्मन हुआ करते थे, पर उनको दुश्मनों से पीछा छुड़ाने का तरीका मालूम था। पिताजी ने खाना बनाने की किताब से एक पुराना कागज का टुकड़ा निकाला। शत्रु हलवा, उन्होंने संतुष्ट स्वर में कहा। शत्रु हलवा, आपके सोच, आप सोच रहे होंगे कि आखिर यह शत्रु हलवा क्या होता है। पिताजी ने कहा कि उसे बनाने की विधि इतनी गुप्त है कि वे मुझे भी नहीं बता सकते। मैंने उनसे बहुत विनती की कि वे मुझे इस बारे में कुछ तो बताएं। मैं तुम्हें इतना बता सकता हूँ दिनेश, उन्होंने मुझसे कहा कि शत्रु हलवा दुश्मनों से पीछा छुड़ाने का सबसे अच्छा तरीका है। यह सुनकर मैं सोच में पड़ गया। मैं शत्रु हलवे में किस तरह की घिनौनी चीज़ें डाल सकता हूँ, यह सोच में पड़ गया। मैं पिताजी के पास केचुए और कंकड़ लेकर गया, लेकिन उन्होंने वे तुरंत वापस कर दिए।
मैं बाहर खेलने चला गया। पूरा समय मेरा ध्यान रसोई से आने वाली आवाज़ों की तरफ था और मेरे पिताजी शत्रु हलवा बनाने में जुटे हुए थे। शायद इस बार भी गर्मी के दिन शानदार ही रहेंगे। मैंने अनुमान लगाया कि कोशिश लगाने की कोशिश की कि शत्रु हलवा कितना बदबूदार होगा, लेकिन मुझे तो बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। जहाँ तक मुझे समझ आ रहा था कि यह खुशबू हमारी ही रसोई से आ रही थी। मैं असमंजस में पड़ गया। मैंने अंदर जाकर पिताजी से पूछा कि क्या गड़बड़ है, शत्रु हलवे की महक इतनी अच्छी नहीं होनी चाहिए। लेकिन पिताजी बहुत चतुर थे। अगर यह बदबूदार हुआ तो तुम्हारा शत्रु इसे कभी नहीं खाएगा, उन्होंने कहा। मैं समझ गया कि उन्होंने यह हलवा पहले भी जरूर बनाया है। हलवा तैयार होने के बाद पिताजी ने उसका ढक्कन हटाया। यह तो बहुत ही स्वादिष्ट दिख रहा था। धीरे धीरे मुझे बात समझ आने लगी, लेकिन फिर भी मैं समझ नहीं पा रहा था कि शत्रु हलवा काम कैसे करेगा, इसका दुश्मनों पर क्या असर होगा। शायद उनके बाल झड़ने लगेंगे या फिर उनकी सांस से बदबू आने लगेगी। मैंने पिताजी से पूछा, लेकिन उन्होंने मुझे कुछ नहीं बताया। जब हलवा ठंडा हो रहा था तब पिताजी ने मुझे मेरी भूमिका समझाई। क्या भूमिका? वे मेरे कान में फुसफुसाए, इसका असर होने के लिए तुम्हें अपने शत्रु के साथ एक दिन बिताना पड़ेगा। उससे भी बदतर तुम्हें उसके साथ अच्छा व्यवहार करना होगा। यह आसान नहीं है, लेकिन शत्रु हलवे को असरदार बनाने का यही एक तरीका है। क्या तुम अब भी यह करना चाहते हो? यह भी कोई पूछने की बात थी। मैं तैयार था। शत्रु से पीछा जो छुड़वाना है, बस मुझे एक दिन जतिन के साथ बिताना होगा और फिर हमेशा के लिए उससे पूछा छूट जाएगा, पीछा छूट जाएगा। मैं अपनी साइकिल लेकर उसके घर गया और दरवाज़ा खटखटाया। जब जतिन ने दरवाज़ा खोला तो उसे आश्चर्य हुआ। क्या तुम बाहर आकर खेल सकते हो? मैंने पूछा। वह दुविधा में पड़ गया। मैं अपनी माँ से पूछकर आता हूँ, उसने कहा। वह अपने जूतों के साथ वापस आया। हमने कुछ देर साइकिल चलाई और फिर दोपहर का भोजन किया। भोजन के बाद हम मेरे घर गए। विचित्र बात थी, पर मुझे मेरे शत्रु के साथ मज़ा आ रहा था। लेकिन यह बात मैं अपने पिताजी को नहीं बता सकता था, क्योंकि उन्होंने शत्रु हलवा बनाने में इतनी मेहनत की थी।
रात में भोजन के समय तक हम खेलते रहे। पिताजी ने मेरा पसंदीदा खाना बनाया था। वह जतिन का भी पसंद, मनपसंद भोजन था। शायद जतिन इतना बुरा नहीं था। मैं सोच रहा था कि शायद हमें शत्रु हलवे के बारे में भूल जाना चाहिए। पिताजी, मैंने कहा, नए मित्र बनाकर कितना अच्छा लगता है। मैं उन्हें बताने की कोशिश कर रहा था कि जतिन अब मेरा शत्रु नहीं रहा था, लेकिन पिताजी ने अपना सिर हिलाया और मेरी तरफ देखकर मुस्कुराए। उन्हें लग रहा था कि मैं नाटक कर रहा हूँ। भोजन के बाद पिताजी ने हलवा बाहर निकाला। उन्होंने तीन कटोरियां ली, एक मुझे दी और एक जतिन को। वाह, जतिन ने हलवा देखकर कहा। मैं घबरा गया। मैं नहीं जानता था कि जतिन शत्रु हलवाए हलवा खाए। वह मेरा मित्र था। इसे मत खाओ, मैं चिल्लाया, यह खराब है। जतिन का चम्मच उसके मुंह तक पहुंचने से पहले रुक गया। उसने मुझे अजीब तरीके से देखा। मेरी चिंता दूर हुई। मैंने उनकी जान बचा ली थी। अगर यह इतना खराब है, जतिन ने पूछा, तो तुम्हारे पिताजी ने आधा हलवा कैसे खत्म किया? सच में पिताजी तो शत्रु हलवा खा रहे थे। बढ़िया है, पिताजी ने कहा। मैं वहां बैठकर उनको खाते हुए देखता रहा। किसी के बाल नहीं झड़ रहे थे, सब ठीक लग रहा था, तो मैंने भी थोड़ा हलवा चखा। बहुत ही स्वादिष्ट था। हलवा खाने के बाद जतिन ने मुझे अगली सुबह अपने घर आने का आमंत्रण दिया। जहाँ तक शत्रु हलवे का सवाल है, मुझे अब भी वह बनाना नहीं आता। मैं यही सोचता हूँ कि क्या वाकई दुश्मनों को यह नापसंद होता है? क्या उनके बाल झड़ने लगते हैं या फिर उनकी सांस से बदबू आती है? पता नहीं। अब मुझे इन सवालों का कभी जवाब मिलेगा भी या नहीं, क्योंकि मैंने अब अपना सबसे अच्छा शत्रु खो दिया है। अब वह शत्रु क्या बन गया है? मित्र बन गया है। अच्छाइयों से शत्रु भी मित्र बन जाता है। तिरालीसवां प्रश्न है, यह कहानी कौन सुना रहा है? कौन सुना रहा है? दिनेश। पिताजी ने नाम लिया था ना, तो यह कहानी कौन सुना रहा है? दिनेश, ऑप्शन नंबर डी। शायद इस बार भी गर्मी के दिन शानदार ही रहेंगे। चौवालीसवां प्रश्न है, दिनेश को क्यों लगा कि इस बार भी गर्मी के दिन शानदार ही रहेंगे? उसे पिताजी की योजना से बहुत उम्मीद थी, शत्रु हलवे से बहुत उम्मीद थी। फिर पैंतालीसवें नंबर का देखिए प्रश्न है, दिनेश जतिन के घर क्यों गया? क्यों गया जतिन के घर? जतिन के साथ खेलने के लिए।
जतिन को भोजन में आमंत्रित करने के लिए, जतिन से यह कहने के लिए कि वह सुधांशु से दूर रहे, जतिन को अपना मित्र बनाने के लिए नहीं, जतिन के साथ खेलने के लिए गया। ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि पिताजी ने कहा था कि उनके साथ दिन भर खेलना भी पड़ेगा। फिर देखिए छियालीसवें नंबर का, रात के भोजन के समय दिनेश को ऐसा क्यों लगा कि उसे और उसके पिताजी को शत्रु हलवे के बारे में भूल जाना चाहिए? दिनेश को जतिन पसंद आने लगा था, वह उसका मित्र बनने लगा था। ऑप्शन नंबर सी सही है। सैतालीसवां, पिताजी ने शत्रु हलवे के बारे में कौन सी बात गुप्त रखी? क्या बात गुप्त रखी थी? कि वह सामान्य हलवे के जैसा ही था, उसमें कोई भी बुराइयां नहीं थी। अड़तालीसवां नहीं, अब दिए गए गद्यांश फिर से एक गद्यांश है। विश्व के सबसे ऊंचे पर्वतों में मध्य एशिया के चौदह पर्वत हैं जो समुद्र तल से 8000 मीटर से ज्यादा की ऊंचाई पर हैं। इनमें से सबसे ऊंचा है माउंट एवरेस्ट जो 8848 मीटर तक पहुंचता है। यह पर्वत जो कि हिमालय श्रृंखला का हिस्सा है, नेपाल और तिब्बत की सीमा पर स्थित है। बीसवीं शताब्दी के पहले भाग में विभिन्न देशों से कई लोगों ने इस पर चढ़ने की कोशिश की, पर वे असफल रहे। अंततः उन्नीस सौ तिरपन में न्यू न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी और नेपाली शेरपा तेंजिन नार्गे इसके शिखर पर पहुंचे, पहुंच गए। उन्नीस सौ तिरपन के बाद कई लोगों ने पर्वतारोहण के अलग-अलग तरीके से उसके शिखर पर पहुंचने का प्रयास किया। एक तरीका था बिना ऑक्सीजन के शिखर तक पहुंचना। यह मुश्किल माना जाता था क्योंकि पर्वत की ऊंचाई पर सिर दर्द, उल्टी और मस्तिष्क में ऑक्सीजन की कमी से लोग बीमार पड़कर मर जाते थे। उन्नीस सौ अठहत्तर में रेनहोल्ड मेसनर और पीटर हेवलर सबसे पहले व्यक्ति थे जो माउंट एवरेस्ट पर बिना ऑक्सीजन के चढ़े। लंबे समय तक लोग माउंट एवरेस्ट पर बड़े समूहों में खूब सारा सामान लेकर चढ़े। इस तरीके को पोलर स्टाइल कहा जाता था क्योंकि उत्तर और दक्षिण ध्रुव तक खोज यात्रा पर जाने वाले लोग इस तरीके का प्रयोग करते थे। पोलर स्टाइल में पर्वतारोहण करने वाले समूह 5000 मीटर की ऊंचाई पर बेस कैंप बनाते थे। सहायक दल के सदस्य जैसे कि डॉक्टर और सामान उठाने वाले लोग खाने पीने के सामान के साथ कैंप में रहते थे। पर्वतारोही बेस कैंप से एक एक चरण पार करते हुए शिखर तक पहुंचते थे, जाते थे। हाई माउंटेन स्टाइल में दल में कुछ ही लोग होते थे, बेस कैंप नहीं बनाए जाते थे और पर्वतारोही कम से कम खाना लेकर चढ़ते थे। 1980 में रेनहोल्ड मेसनर इसी तरीके से शिखर पर पहुंचे थे। वे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 8000 मीटर ऊंचाई वाले सभी पर्वतों पर चढ़ाई की थी। उन्हें प्रशंसापूर्वक सुपरमैन बुलाया जाता था।
कहा जाता है कि जिन्होंने भी माउंट एवरेस्ट की ऊंचाइयों को पाने की कोशिश की है उन पर इसका गहरा प्रभाव पड़ा है। जो इसका अनादर करते हैं उन्हें यह परास्त कर देता है और जो इसका सम्मान करते हैं यह निष्ठुरता से उनकी परीक्षा लेता है। फिर भी माउंट एवरेस्ट को मनुष्यों की उपस्थिति से कोई फर्क नहीं पड़ता। अड़तालीसवें नंबर का प्रश्न देखिए, इनमें से किस वाक्य में गद्यांश की अंतिम पंक्ति का सार है? क्या है सार? पर्वत चढ़ने वालों को बदल देता है पर स्वयं नहीं बदलता। पर्वत चढ़ने वालों को बदल देता है पर स्वयं नहीं बदलता। ऑप्शन नंबर डी सही है। पोलर स्टाइल की विशेषता है, क्या है पोलर स्टाइल की विशेषता? हमने पढ़ा पीछे, ढेर सारा भोजन लिए हुए बड़े दल एक साथ चलते हैं तो फिर ढेर सारा भोजन लिए हुए बड़े दल क्या कहलाते हैं? पोलर स्टाइल कहलाते हैं। पचासवें नंबर का माउंट एवरेस्ट सुप्रसिद्ध है क्योंकि, क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि यह समुद्र तल से सबसे अधिक ऊंचाई पर है, 8848 मीटर की ऊंचाई पर है। रेनहोल्ड मेशनर को सुपरमैन क्यों कहा गया? क्यों कहा गया? क्योंकि उसने 8000 मीटर ऊंचाई वाले सभी पर्वतों पर चढ़ाई की थी। ऑप्शन नंबर बी सही है। इस गद्यांश में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने के कितने तरीके बताए गए हैं? कितने तरीके बताए गए हैं? दो तरीके बताए गए हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही है। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने के दो तरीके बताए गए हैं। अब देखिए, दी गई जानकारी को ध्यान से पढ़ें और प्रश्नों के उत्तर देना है। अब यहाँ पर एक पोस्टर दिया गया है, सड़क सुरक्षा का पाठ भी आपके लिए बहुत जरूरी है। दिल्ली यातायात पुलिस द्वारा स्कूली छात्र छात्राओं के लिए गर्मी की छुट्टियों में ग्रीष्म शिविर का आयोजन किया जा रहा है। ग्रीष्म शिविर का आयोजन कर रहे हैं। पाँच दिवसीय निःशुल्क प्रशिक्षण शिविर 18 मई 2015 से शुरू होगा। कब से शुरू होगा? 18 मई 2015 से। छात्र छात्राओं को नीचे दिए, नीचे बताए गए विषयों पर प्रशिक्षण जानकारी दी जाएगी, जैसे मैनुअल ट्रैफिक ड्रिल, यातायात नियम, सड़क सुरक्षा मानक, सड़क संकेतक, सिग्नल और सड़क चिन्ह, प्राथमिक उपचार, आत्मरक्षा और आपदा प्रबंधन पर जानकारी दी जाएगी, क्योंकि यह सड़क सुरक्षा का पाठ भी आपके लिए बहुत जरूरी है, इसका उद्देश्य ही है। तो देखिए, योग्यता क्या है? कक्षा 6 से 12 तक के छात्र छात्राएं। समय है सोमवार से शुक्रवार 9 बजे से 12:30 बजे तक। फिर स्थान क्या है? पश्चिमी रेंज टीटी पार्क पंजाबी बाग, उत्तर रेंज टीटी पार्क रोशनारा बाग, फिर पूर्वी रेंज टीटी पार्क बाल भवन, दक्षिणी रेंज टीटी पार्क प्रगति मैदान और मध्य रेंज में है टीटी पार्क बीकेएस मार्ग। ग्रीष्म शिविर के मुख्य आकर्षण क्या रहेंगे? निःशुल्क प्रशिक्षण, पांचवें दिन प्रतिभागियों को प्रमाण पत्र, रोजाना जलपान, सड़क सुरक्षा की पुस्तिका के सेट व कैंप का वितरण भी होगा। फिर नुक्कड़ नाटक होंगे, चित्रकला प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता होगी, ज्योमेट्री बॉक्स के साथ एक नोटबुक भी दी जाएगी। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करना है, संपर्क के लिए यह नंबर और ईमेल एड्रेस दिए गए हैं। दिल्ली में किसी वस्तु दस्तावेज के गुम हो जाने की रिपोर्ट के लिए Delhi police lost report app Google Play Store या विंडोज़ स्टोर या एप्पल ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। वेब पर लॉस्ट रिपोर्ट दर्ज करने के लिए यहाँ पर फिर से वेबसाइट दी गई है, इस पर जाना है। फिर Delhi traffic police mobile app पर उपलब्ध दिल्ली पुलिस शांति सेवा न्याय, यह पोस्टर था। अब पोस्टर से संबंधित प्रश्न नीचे दिए गए हैं। प्रश्न नंबर तिरपन देखिए, क्या है प्रश्न नंबर तिरपन। पोस्टर के अनुसार यदि कभी आपका कोई कानूनी दस्तावेज गुम हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए? पोस्टर में क्या दिया गया है? दिल्ली पुलिस की वेबसाइट पर लॉस्ट रिपोर्ट दर्ज करानी चाहिए। ये देखिए, दिल्ली पुलिस की वेबसाइट पर लॉस्ट रिपोर्ट दर्ज कराना है, ये वेबसाइट दी गई है। फिर चौवन नंबर का प्रश्न क्या है? निखिल को 22 मई 2015 की रात छुट्टियां मनाने अपने गांव के लिए निकलना है, क्या वह इस पूरे प्रशिक्षण में भाग ले पाएगा? हाँ, क्योंकि प्रशिक्षण उसके जाने के दिन ही खत्म हो जाएगा, 22 मई को खत्म हो जाएगा। ये देखिए यहाँ लिखा है ना, 18 मई से शुरू होगा और 22 मई को यहाँ पे यह प्रशिक्षण 5 दिन का है, 18, 19, 20, 21, 22 मई को यह समाप्त हो जाएगा। तो चौवन का ऑप्शन नंबर सी, चौवन का देखिए 22 मई प्रशिक्षण में भाग ले पाएगा कि हाँ, क्योंकि प्रशिक्षण उसके जाने के दिन ही खत्म हो जाएगा। पचपन देखिए, पोस्टर के अनुसार इनमें से कौन सी बात सही है? कौन सी बात सही है? इच्छुक व्यक्ति बताए गए किसी भी ट्रेनिंग पार्क के लिए अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं, ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी। छप्पन देखिए, शिविर का आयोजन किसके द्वारा किया जा रहा है? किसके द्वारा आयोजन किया जा रहा है? दिल्ली यातायात पुलिस द्वारा किया जा रहा है, ऑप्शन नंबर सी सही है। फिर नीचे दी गई घड़ी के रेखांक चित्र में दिखाया गया है कि किस तरह एक स्कूल का बच्चा रौनक सुबह नौ बजे से लेकर रात के नौ बजे तक अपना दिन बिताता है। इसके आधार पर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। देखिए, सुबह नौ बजे से रात्रि के नौ बजे तक अपना दिन कैसे बिताता है। देखिए, यहाँ से शुरू करते हैं। स्कूल प्रारंभ सुबह नौ बजे स्कूल प्रारंभ, फिर गणित हिंदी दस बजे, दस मिनट का ब्रेक हो गया, फिर अंग्रेजी विज्ञान, फिर भोजन विराम है एक बजे, और फिर है विज्ञान इतिहास, और स्कूल समाप्त हो गया। फिर उसके बाद स्काउट्स की गतिविधि होंगी तीन से चार के बीच में, फिर चार से पाँच घर जाना, कपड़े बदलना, नाश्ता, खेलकूद इत्यादि, और पाँच से सात तक है गृह कार्य। फिर रात का भोजन पकाने में माँ की मदद करना सात से आठ, फिर आठ से नौ परिवार के साथ आराम। तो सुबह नौ से लेकर रात नौ बजे तक की गतिविधि यहाँ पर दी गई है। स्काउट के तुरंत बाद रौनक, संतावन नंबर का प्रश्न है। स्काउट के तुरंत बाद रौनक घर जाकर नहाता और कपड़े बदलता है। देखिए स्काउट के तुरंत बाद क्या करता है? घर जाना, कपड़े बदलना, नाश्ता, खेलकूद इत्यादि। तो क्या हो जाएगा? क्या करता है? घर जाकर नहाता, कपड़े बदलता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। फिर अंठावन देखिए, रात में साढ़े आठ से नौ बजे के बीच रौनक इनमें से कौन सा काम कर सकता है? देखिए साढ़े आठ से नौ परिवार के साथ आराम। तो देखिए कौन सा सही है यहाँ पर? अंठावन में बी है, अपने परिवार के सदस्यों के साथ टीवी देखना या बातें करना। समय बिता रहा है, किसी भी तरीके का काम कर सकता है परिवार के साथ। रौनक कड़ी करीब डेढ़ घंटे अपना गृह कार्य खालिस्तान में बिताता है। किसमें बिताता है? अपना गृह कार्य करने में बिताता है। अपना गृह कार्य करने में डेढ़ घंटा समय बिताता है। साठवें नंबर का देखिए, इस जानकारी से पता चलता है कि रौनक अपने परिवार के साथ आराम करने की बजाय पढ़ने में खालिस्तान समय बिताता है। पढ़ने में ज़्यादा समय बिताता है, आराम करने में कम और पढ़ने में ज़्यादा समय बिताता है। इकसठ नंबर का प्रश्न है, सूर्य पूर्व दिशा से उदित होता है, उपर्युक्त वाक्य का प्रकार है। किस प्रकार का वाक्य है यह? यह विधिवाचक वाक्य है। ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से अव्ययी भाव समास है, तो अव्ययी भाव समास कौन सा है? यथा संभव। ऑप्शन नंबर ए यथा संभव अव्ययी भाव समास है। विदेशी सैलानी ताजमहल देखकर खाली स्थान रह गए, रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द है।
क्या रह गए वो? चकित रह गए। ऑप्शन नंबर डी सही है। गिरिधर सामासिक पद में समास है। गिरिधर में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है। बहुव्रीहि समास ऑप्शन नंबर ए। पैंसठ प्रश्न है, मोहन बस से गया वाक्य में है, क्या है? बस से गया, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करण कारक है। करण कारक है कैसे पता चलेगा? कारक रचना, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को के लिए अपादान से संबंध का के की अधिकरण में पर से हम पता कर सकते हैं कौन सा कारक है। यहाँ करण कारक है। अपादान में भी से होता है लेकिन अलग होने वाला से होता है, तो यहाँ पर अलग नहीं हो रहा है, मोहन बस से ही जा रहा है, बस से अलग नहीं हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। छियासठ, पर उपदेश कुशल बहुतेरे का अर्थ है, क्या अर्थ है? दूसरे को उपदेश देना आसान समझना, दूसरे को उपदेश देना आसान समझना, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। सड़सठ देखिए, किस वाक्य में अपादान कारक है? अब देखिए अलग होने वाली बात यहाँ पर देखने को मिलेगी हमें, कौन सा है? हिमालय से गंगा निकलती है, हिमालय से गंगा निकलती है, तो यहाँ पर अलग होने वाली बात है, हिमालय से गंगा निकलती है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। अड़सठ, हो सकता है राम का काम बन जाए, राम का काम बन जाए कैसा है? संदेहवाचक है। हो, हो सकता है, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, तो इसमें संदेह है, तो संदेहवाचक वाक्य ऑप्शन नंबर सी सही है। मनोयोग का सही संधि विच्छेद है, मनोयोग का सही संधि विच्छेद क्या है? मनः धन योग विसर्ग, यहाँ पर देखिए विसर्ग संधि है, ऑप्शन नंबर डी मनः धन योग। फिर जो किए गए उपकारों को मानता है, किए गए उपकारों को मानने वाला क्या है? कृतज्ञ। और किए गए उपकारों को ना मानने वाला क्या है? कृतघ्न। तो यहाँ पर देखिए किए गए उपकारों को मानने वाला कहलाता है कृतज्ञ, ऑप्शन नंबर डी सही है। तो आज की क्लास यही समाप्त होती है, धन्यवाद।